नमस्कार, BOSE IAS academy में आपका स्वागत है। BOSE IAS संकट मोचन बनारस में यूपीएससी पीसीएस के लिए एक संस्थान स्थापित किया गया है, जिसका उद्देश्य पूर्वांचल में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। BOSE IAS का ऑनलाइन चैनल ऐसे छात्रों के लिए बनाया गया है जो हमारे सेंटर पर फिजिकली ना नहीं आने में असमर्थ हैं और हमारे शिक्षकों का यही प्रयास है कि एक सब्जेक्ट वाइज सीरीज स्टार्ट की जाए चैनल पर, जिससे कि अलग-अलग शिक्षक द्वारा अलग-अलग विषय पर एक सीरीज बनाई जाए और डेली उस पर वीडियो डाली जाए। ऐसे छात्र जो यूपीएससी, पीसीएस, जिसमें कि राजस्थान पीसीएस, MPPCS या फिर हिंदी बेल्ट वाले जितने भी पीसीएस हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं, वो लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये जो आज का विषय है हमारा, ये हमारी सीरीज का फर्स्ट लेक्चर है, जिसमें हम लोग हिस्ट्री से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि हिस-, जो कि हिस्ट्री हमारा जीएस पेपर 1 में भी आता है और जीएस पेपर 1 में हम देखते हैं कि जो मेजर सब्जेक्ट हैं हिस्ट्री प्लस ज्योग्राफी, तो इतिहास हमारा जीएस पेपर 1 मेंस में आता है, इसीलिए हम लोग आज ये जीएस पेपर 1 से शुरुआत करते हैं हिस्ट्री सब्जेक्ट से। और हिस्ट्री का अगर ब्रेकअप करते हैं तो बेसिकली हिस्ट्री में एंशिएंट, मिडाइवल, मॉडर्न और वर्ल्ड हिस्ट्री और वर्ल्ड हिस्ट्री। इसमें से आज जो हमारा ये लेक्चर है ये पूरा एंशिएंट हिस्ट्री का लेक्चर है और ये हम एंशिएंट हिस्ट्री लगभग आपकी 15 से 17 घंटे के अंदर ख़त्म कर देंगे। तो ये हमारी फर्स्ट, अ, वीडियो है जिसमें कि हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री को शुरुआत कर देंगे, करेंगे और बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे। इसमें हम फिगर के साथ-साथ मैप और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को हाईलाइट किया गया है इस वीडियो में, जिससे स्टूडेंट्स की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत बेहतरीन बनाई जा सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत की अगर बात करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री की, तो हमारा जो भारत का जो नामकरण है, ठीक है, वो नामकरण हमारा पुराणों में और महाकाव्यों में इसको भारतवर्ष बोला गया है। एक आपने, अ, जो लोग हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं वो एक बोलते भारत पर, अ, जम्बू द्वीप भारत खंडे, इस तरीके का जो, अ, हमारा श्लोक है उसमें भी भारतवर्ष का नाम दिया गया है। इसका मतलब होता है भारतवर्ष का कि भारत भरत का देश। आपको दशराज युद्ध के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। दशराज युद्ध जो हुआ था कि राजा भरत और रावी नदी के किनारे राजा भरत और दस राजाओं के बीच में एक युद्ध हुआ था, जिसको दसराज युद्ध को बोलते हैं, दसराज युद्ध बोलते हैं। और इसी, उन्हीं के नाम पर हमारे भारत का नाम भरत या भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। इसके निवासियों को हम भारतीय बोलते हैं या भरत की संतान बोलते हैं। यूनानी जो ग्रीक्स थे, उन्होंने इंडस नदी, इंडस जो हमारी नदी है वो सिंधु नदी है, तो इंडस नदी के इधर रहने वाले लोगों को जो इंडिया बोला गया कि ये लोग कौन है, इंडिया लोग, इंडिया है। तो इन्होंने जो नाम दिया है वो दिया है इंडस नदी के नाम पर, इसको इंडिया नाम दिया है, गया है। और हमारे जो मुस्लिम मुस्लिम इतिहासकार हैं उन्होंने इसको हिंदुस्तान कहा है, जिसमें से अल मसूदी हो गए, अल बरूनी हो गए। जो आ, पहला जो भारत पर हमला हुआ था 712 एडी में मोहम्मद बिन कासिम ने जो इंडिया पर हमला किया था, उसके बाद इसको हिंदुओं का देश होने के नाते इसको हिंदुस्तान नाम बोला गया। अब आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि भारतीय जो ऐतिहासिक है उसका जो स्रोत है, धार्मिक और ऐतिहासिक ग्रंथ जो हमारे हैं ये इसके सोर्स हैं। अगर हम इंडिया के इतिहास की अगर सोर्स की बात करते हैं तो इसमें हम तीन चीजों को देखते हैं। सबसे पहले हमारे आते हैं आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, इसको हम बोलते हैं पुरातात्विक साक्ष्य। और दूसरे नंबर पे आते हैं हमारे लिटरेचर, इसको हम बोलते हैं साहित्य। अगर आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की अगर बात करते हैं तो हमारे पास जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस प्राप्त हुए हैं वो हमारे आद्य ऐतिहासिक काल से शुरुआत होती है और कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस को हम आज तक पढ़ भी नहीं पाए हैं। लिटरेचर की अगर बात करें तो लिटरेचर में हमारे इंडियन लिटरेचर और दूसरा आपका हमारा फॉरेनर राइटिंग्स या फॉरेनर लिटरेचर। इंडियन लिटरेचर की तुलना में जो विदेशी वृत्तांत हैं वो हमारे यहाँ, वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे इतिहास को जानने के लिए। और हमारे इतिहासकारों द्वारा जो राइटिंग्स लिखी गई हैं उस वो बेसिकली सामाजिक स्थिति और राजनीतिक स्थिति के इर्द गिर्द घूम रही हैं। विदेशी इतिहासकारों ने को क्या ऐसा मानना है कि भाई भारतीयों को इतिहास की समझ नहीं थी, लेकिन हम अपने इतिहास, जब हम अपने साहित्य के ऊपर निगाह डालते तो हम कहीं ना कहीं हम पाते हैं कि हमने अपने इतिहास के ऊपर बहुत अच्छा फोकस किया हुआ है, बट कहीं ना कहीं हम विदेशी आक्रांताओं द्वारा या फिर कहीं ना कहीं कल्चर में कुछ ना कुछ बाहरी हस्तक्षेप के चलते हम उसको सजो के नहीं रख पाए। तो हमारे इतिहास के संबंध में बहुत सारे इतिहासकारों के बीच में आज भी मतभेद हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादातर जो ज़्यादा इतिहासकारों का मत होता है उसी को हम इतिहास में मान लेते हैं। और एनसीईआरटी के अंदर हमारे हमारे में एनसीईआरटी में जो भी syllabus दिया गया है वही हमारे इतिहास का यूपीएससी का बेसिक syllabus है। इतिहास, भारतीय इतिहास के संदर्भ में कंटिन्यू कोई भी नई एंशिएंट सिविलाइजेशंस की पत, पता चलता है तो इतिहासकारों के बीच में मतभेद पैदा हो जाते हैं। तो हमारे अगर धार्मिक और ऐतिहासिक ग्रंथ की अगर बात करें तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस और लिटरेचर, ये दो चीजें ऐसी हैं जो हमारे इतिहास के बारे में जानने में काफी योगदान देती हैं। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की अगर बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले आते हैं सिक्के, दूसरे नंबर पर मृदभांड, तीसरे नंबर पर आते हैं इंस्क्रिप्शन, चौथे नंबर पर आते हैं रिकॉर्ड्स, अभिलेख। ये चार चीजें जो हमारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में काफी योगदान देती हैं। दूसरे नंबर पर हमारा आता है साहित्य सोर्सेस, इतिहास के साहित्य सोर्सेस। साहित्य सोर्सेस में अगर बात करते हैं तो साहित्य सोर्सेस में सबसे पहले हमारे आते हैं धर्म ग्रंथ, जो हमारे धर्म ग्रंथ हैं। धर्म ग्रंथ के अंदर दूसरे नंबर पे हमारा आता है ऐतिहासिक ग्रंथ, इसको हम बोलते हैं धर्म निरपेक्ष ग्रंथ भी इसको बोल सकते हैं। तो जो रिलीजियस ग्रंथ हैं हमारे धर्म ग्रंथ हैं, उन धर्म ग्रंथ के अंदर हम देखेंगे कि जो, जो वेदास, आरण्यक, ब्राह्मण्स, ये हमारे काफी इंपॉर्टेंट हैं हमारे इतिहास के बारे में जानने के लिए, राइट जी। तो हमारे अगर अगर रिसोर्सेज की सोर्स की बात करते हैं, रिसोर्स सोर्सेज की बात करते हैं, तो रिलीजियस स्क्रिप्ट हमारे जिसमें ऋग्वेदा, सामवेदा, यजुर्वेदा, अथर्ववेदा, ये हमारे जो रिलीजियस जो स्क्रिप्ट हैं जिसमें कि ब्राह्मण ग्रंथ है जिसको हम बोलते हैं, वो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, राइट, हमारे इतिहास को जानने के लिए। दूसरे नंबर पर हमारे आते ऐतिहासिक ग्रंथ, जिसमें कि हमारे चाणक्य का नीति, चाणक्य नीति, कौटिल्य का अर्थशास्त्र हो गया, कामंदक का नीतिसार हो गया, आपका कल्लड़ की राजतरंगिणी हो गई, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट। तीसरे नंबर पर हमारे विदेशी यात्रियों के विवरण, जो हमारे विदेशी यात्रियों द्वारा जो विवरण दिए गए हैं। चौथे नंबर पर हमारे यहाँ पर आते हैं पुरातात्विक साक्ष्य, और विदेशी यात्रियों बेसिकली हम तीन लोगों को देखते हैं, सबसे पहले यूनानी, अरबी और चीनी यात्री। इन तीनों को हम लोग इस पर फोकस करते हैं जो कि भारत में आए और भारत के बारे में लोगों ने लिखा, ठीक है। अगर भारतीय ग्रंथ की अगर बात करते हैं तो भारतीय ग्रंथ के अंदर धार्मिक और ऐतिहासिक ग्रंथ की अगर बात करते हैं तो इसमें से हमारे जो धार्मिक ग्रंथ हैं इसमें से वेदा, ब्राह्मण, पुराण, वेदांग, उपनिषद, स्मृति ग्रंथ, धर्मसूत्र, आरण्यक, जैन साहित्य, बौद्ध साहित्य, ये जो लिटरेचर है इससे धार्मिक ग्रंथों के से हमारे जो आ, भारत के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। दूसरे नंबर पे ऐतिहासिक ग्रंथ आते हैं जिसमें कि अर्थशास्त्र, कौटिल्य का राजतरंगिणी, चचनामा, अष्टाध्यायी, पाणिनि की, गार्गी संहिता, कात्यायन की, महाभाष्य पतंजलि का, ठीक है। ये हमारे लिए ऐतिहासिक ग्रंथ भी काफी इंपोर्टेंट होते हैं। अगले अगर हम वेदास की बात करते हैं तो भारत का सबसे प्राचीन जो धर्म ग्रंथ है वो है हमारा वेदा। कौन? भारत का सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ है वेद, जिसमें से चार वेद हैं हमारे, आपका ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, जिसमें इसके संकलन जो करता है हमारे वो हमारे महर्षि कृष्ण दयापाल वेदव्यास। वेदव्यास के बारे में सब लोगों ने सुना होगा। और ये चार जो ग्रंथ हैं भारत के सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ माने जाते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, राइट।
इनमें से अगर ऋग्वेद के अगर बारे में बात करते हैं तो ऋग्वेदा क्या है बेसिकली, ठीक है। ऋग्वेदा हमारा, ऋग्वेदा का अर्थ होता है ऋचाओं का क्रमबद्ध ज्ञान, जो हमारी ऋचाएं हैं उसका क्रमबद्ध ज्ञान, collection of systematic knowledge of Richa. इसका विभाजन की अगर बात करते हैं, इसका विभाजन जो हमारे यहाँ पर किया गया है वो 10 मंडलों में इसका विभाजन है, 1028 सूक्त हैं इसमें और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। ये क्वेश्चन पीसीएस के अंदर बेसिकली पूछा जाता है यूपीएससी ने कई बार कि जो हमारा सबसे जो ज़्यादा हमारी जो जो मंत्र हैं वो कौन से देवता को समर्पित हैं। तो ऋग्वेदा में सबसे ज़्यादा मंत्र जो हमारे हैं वो इंद्र देवता को समर्पित हैं, और वहीं पर जो कि जिनकी संख्या ढाई ढाई सौ है। और उसके बाद हमारे दूसरे नंबर पर जो देवता आते हैं वो आते अग्नि, और इनको बेसिकली देवताओं और मनुष्यों के बीच का मध्यस्थ देवता ही बोला गया है। हमारे अग्नि देवता, इनको दूसरे नंबर पर इन पर सबसे ज्यादा मंत्र हैं 200। और इसके पढ़ने वाले ऋषि को बोलते हैं होत, यानी एक ही कुल के ऋषि थे जिन्होंने इसको लिखा। इसकी जानकारियां इसके संबंध जो मिलती हैं, इसमें आर्यों की राजनीतिक प्रणाली, पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ आर्यंस के बारे में हमको इसमें प्राप्त होता है कि जो आर्यंस हमारे इंडिया में आए तो उसके बाद आर्यंस ने जो भी हमारी ग्रामीण सभ्यता को बसाया था, जो आर्यों की सभ्यता थी वो बेसिकली क्या सभ्यता थी, ग्रामीण सभ्यता थी। तो आर्यों ने जो ग्रामीण सभ्यता को बसाया था उसकी पॉलिटिकल सिचुएशन क्या थी, ठीक है। और वो लोग जो भारत जो आ, जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी जिसमें कि गांव से गांव का जो अध्यक्ष ग्रामीणी से लेकर गा, गांव, बिस, जन, महाजन, इस तरीके जो पॉलिटिकल सिस्टम बना हुआ था उसकी सिस्टम क्या था, ये हमारी आर्यों की राजनीतिक प्रणाली से इसमें जानकारी प्राप्त होती है। और जो तीसरा मंडल है वो विश्वामित्र ने लिखा हुआ है, इसमें ऐसी जानकारी प्राप्त होती है कि तीसरा मंडल विश्वामित्र लिखा हुआ है। और साथ ही साथ हमारे जो सूर्य देवता के लिए गायत्री मंत्र है वो इसी में प्राप्त हुआ। सूर्य सूर्य देवता सावित्री, सूर्य देवता और सावित्री को बोलते हैं, उनको समर्पित जो गायत्री मंत्र है इसका वर्णन इसके अंदर दिया गया है। Description of Gayatri Mantra dedicated to sun god Savitri, सूर्य देवता सावित्री को समर्पित है। इसमें जो आठवां मंडल है उसमें से description of hand writing hymns, हस्तलिखित रचनाओं का वर्णन किया गया जिनको हमने खिल कहा है। यूपीपीसीएस ने क्वेश्चन पूछा हुआ है खिल है क्या बेसिकली, राइट। तो खिल हस्तलिखित जो आ, हमारी ऋचाएं हैं उनका वर्णन किया गया आठवें मंडल में। और हमारा जो नौवां मंडल है, नौवें मंडल के अंदर जो सोम देवता को समर्पित है, जो नाइन्थ मंडल है वो हमारे सोम देवता को समर्पित है। और दसवें मंडल हमारा चार वर्ण समाज यानी four one in the society के अंदर उन्होंने बात कर दी है, जिसमें से चार वर्ण की जो बात हो रही है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण हैं। बट यहाँ पर जो चार वर्णों की बात की गई, ये चार वर्ण बेसिकली कर्म आधारित हैं, ना कि धर्म आधारित है, जन्म आधारित, ठीक है, कर्म आधारित हैं। कर्म के आधार पर इन्होंने इसको वर्ण नाम दिया गया है कि अगर कोई व्यक्ति अगर शिक्षा देने का कार्य कर रहा है तो ब्राह्मण है, अगर कोई व्यक्ति अगर सुरक्षा कार्य कर रहा है तो वो क्षत्रिय है, और कोई व्यक्ति अगर रिसोर्सेस में, स्रोत के साधनों में, या फिर जो हमारे जो भी हमारे ऊर्जा के संसाधन हैं या जो स्रोत हैं, सोर्सेस हैं, उनमें लगा हुआ है, व्यापार कर रहा है या कृषि में लगा हुआ है, वो वैश्य है। और जो शूद्र है वो इन तीन वर्णों की सेवा कर रहा है, वो हमारा शूद्र है। तो इस समय पर जो व्यवस्था है वो कर्म आधारित ना, कर्म आधारित है, ना कि जन्म आधारित। ठीक है। धर्मसूत्र, ये धर्मसूत्र है जहां इनके कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। इसी वेद के अंदर, इसी ऋग्वेदा के अंदर धर्मसूत्र, धर्मसूत्र में इनके कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। इसमें कह रहा है कि प्राचीन इतिहास के साधन के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान दिया गया। The Shatapatha Brahmana has the place in the Vedic literature after the Rigveda as means of ancient history, right. दूसरे नंबर पे आता है हमारा सामवेद, राइट। सामवेद, सामवेद, सामवेद का मतलब होता है ये बेसिकली गाए जा सकते, संगीत से संबंधित इनका, ये गाए जा सकने वाली जो ऋचाएं हैं उनका वर्णन किया गया है इसके अंदर, जिन जिन ऋचाओं को हम गा सकते हैं। और भारतीय संगीत का जनक भी इसी को बोलते हैं, father of Indian music Samaveda को, राइट। इसके पाठकर्ता उद्रात हैं। सामवेद का संबंध बेसिकली कहां से, संगीत से है, ठीक है। जो भगवान को संगीत के संबंध में जो भजन गाए जाते हैं, आज जो अनूप जलोटा आपने नाम सुना होगा, और बहुत सारे जो इतिहासकार हैं, जो सॉरी जो बहुत सारे जो सिंगर हैं, ये जो गाना गाते हैं, तो ये इसका जो father of the Indian music है वो हमारा सामवेदा है। उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है हमारा यजुर्वेद। यजुर्वेद की बात करते हैं तो इसमें वैदिक कर्मकांडों के नियमों का संकलन है और इसके पाठकर्ता आदित्य हैं। और इसमें बेसिकली यज्ञों के बारे में दिया गया है कि आखिर भगवान को यज्ञ किस तरीके से किए जाते हैं, किस तरीके से उनको यज्ञों के माध्यम से भगवान को खुश किया जाता है। और जो प्रमुख देवता हैं वो देवता को यज्ञ के माध्यम से मनुष्य से जोड़ने की जो परंपरा की बात इसमें की गई। इसकी स्पेशलिटी है कि ये गद्य एवं पद्य दोनों में, यानी कि संगीत फॉर्म के साथ साथ जो गद्य है यानी प्रॉस एंड वर्स दोनों सिचुएशंस में है, राइट। ये हमारा यजुर्वेदा। अगला हमारा आता है अथर्ववेदा। ये बेसिकली सबसे अंतिम अंतिम में अं, अंत में रचित है और इसमें जादू टोना वगैरह के बारे में जानकारी दी गई है। तो ये जो सीरीज है हमारी हमारी जो सीरीज है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ये चारों सीरीज को इस तरीके से हमारे वेदों का जो संकलन किया गया ये चारों सीरीज में इस तरीके से। इसके जो रचयिता है अथर्ववेद के, वो है अथर्वा ऋषि, इसी के नाम पर इसको नाम दिया गया अथर्ववेद। इसमें जो बेसिकली जादू टोना, तंत्र मंत्र, रोग निवारण, इसके बारे में इसमें जानकारी मिलती, विवाह एटसेट्रा, राइट, जो कि बंगाल में आज तक सामान्यतः चलता है। दूसरे नंबर पे हमारे यहाँ पे जानकारी मिलती है सामान्य मनुष्यों के विचार एवं विश्वास, अंधविश्वास, राइट। अंधविश्वास का जनक बोला जाता है वो इसी इसी वेदा से आया कि लोगों के बीच में अंधविश्वास का पैदा होना, जादू टोना का होना, तंत्र मंत्र का होना। और इसमें इसी वेद के अंदर बोला गया कि राजा की दो पुत्रियां हैं, सॉरी प्रजापति की दो पुत्रियां हैं जो राजा पर कंट्रोल करती हैं, सभा एवं समिति। सभा और समिति क्या है बेसिकली, देखिए सभा और समिति, सभा के अंदर सारे समझदार लोग हैं, ये प्रजापति की दो पुत्रियां हैं, यानी राजा को सलाह देने वाली ये समितियां हैं। राजा बिना इनकी सलाह के कोई भी कार्य नहीं करेगा। तो सभा जो है ना वो बुजुर्ग लोगों की सभा है, बुजुर्ग लोग हैं इसमें, समिति के अंदर आम लोग हैं बेसिकली, राइट। तो सभा और समिति के बिना पास किए हुए किंग कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता है। तो ये इसको प्रजापति की दो पुत्रियां बोला गया है। इसी अथर्ववेद में बोला गया है कि कन्याओं के जन्म की इसमें निंदा की जाती है। अथर्ववेद में निंदा की गई, कन्या का किसी के यहाँ पर पैदा हुई है तो वो मतलब निंदनीय है, वो निंदनीय कार्य है। उसमें लोगों बेसिकली लोगों को शर्म, मतलब शर्म टाइप का लग रहा है कि भाई आखिर हमारे यहाँ पर कन्या क्यों पैदा हो गई, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमारे आते वेदांग, राइट, वेदांग आते हैं। और वेदांग की अगर बात करते हैं तो वेदांग जो हमारे हैं वो बेसिकली वेदांगों को समझ, वेद जो वेदांग हैं, जैसे मान लीजिएगा अगर फिजिक्स अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं सोशल साइंस और साइंस के बारे में जानकारी होनी चाहिए, राइट, तभी आप आगे चल के फिजिक्स के ज्ञाता बनेंगे। उसी तरीके से वेदों को समझने के लिए आपको वेदांग पढ़ना चाहिए। जिस तरीके से इंग्लिश को समझने के लिए ग्रामर पढ़ी जाती है, उसी तरीके से वेदों को समझने के लिए वेदांगों को रचित किया गया है कि आखिर वेदों को आप समझें कैसे। वेदांगों की संख्या जो है बेसिकली छह है। इसमें से सबसे पहला आता है शिक्षा। शिक्षा का मतलब प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण। अगर आप उच्चारण करना जानते हैं तभी तो आप ज्यादा बेहतर समझ सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है हमारा कल्प। कल्प का मतलब होता है रस्म और समारोह के अंदर, सेरेमनी के अंदर क्या होगा। तीसरे नंबर हमारा व्याकरण, ग्रामर, राइट। चौथा वेदांग हमारा निरुक्त, निरुक्त शब्दों की उत्पत्ति कैसे होगी। अगला पांचवा आता है मैट्रिक्स, छंद। छठवां आता है ज्योतिष। तो ये छह वेदांगों के बारे में जानकारी दी गई है कि ये छह वेदांगों के माध्यम से आप किसी वेदों को समझने के लिए इनकी रचना की गई है। अगला हमारा आता है पुराण।
तो पुराणों के अंदर अगर बात करते हैं तो भारतीय इतिहास की कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध जो विवरण दिया गया है वो हमारा पुराण में दिया गया है, जिसके अंदर मत्स्य पुराण, वायु पुराण, मत्स्य पुराण ये प्रमुख हैं, जिसमें कि इतिहास के साथ साथ हमारे जो भारतीय इतिहास की जो कथाएं हैं उसके इसका ये विवरण किया गया है। इतिहासकार, भारतीय इतिहासकार बेसिकली जो प्रेजेंट में प्राप्त आर्कियोलॉजी के आधार पर वेरीफाई करने के बाद भारतीय इतिहास के बारे में बताते हैं, जो कि एक वैज्ञानिक की भांति किया जाता है। तो हमारे भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा जो क्रमबद्ध विवरण किया गया है वो हमारा पुराण के अंदर किया गया है। इस पुराण के जो रचयिता हैं, कंपोजर हैं, वो लोम हर्ष एवं उसके पुत्र उग्रश्रवा, ये हमारे इसके कंपोजर हैं। अधिकांश पुराण बेसिकली जो लिखे गए हैं वो संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं, और पुराणों का, जो पुराणों का पाठ करेगा वो कौन होगा? पुजारी होगा, राइट, जो पुराण का पाठ करेगा, जिसमें से वायु पुराण, गरुड़ पुराण, मत्स्य पुराण प्रमुख हैं। स्त्री एवं शूद्र, ये हमारा जो लेटर वैदिक पीरियड में जब हम, जब हम आएंगे तो हम देखेंगे कि वहां पर स्त्री और शूद्रों को पुराण को पाठन की अनुमति नहीं थी, और लेकिन वो उसको सुन सकते थे। तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा सीक्रेट सीक्रेट चीजें थी, यानी कि बहुत ही ज्यादा पवित्र चीजें थी, जो कि इसको स्त्री और शूद्रों को पढ़ने की अनुमति इसमें नहीं दी गई है। इसमें से प्रमुख जो है वो वायु पुराण, मत्स्य पुराण और इंद्र जो वायु पुराण, मत्स्य पुराण और आपका गरुड़ पुराण है। अब अगला आता है हमारा प्रमुख पुराणों की संख्या बताई गई हमारे अठारह। कितनी? अठारह। टोटल अठारह पुराण है, जिसमें से प्रमुख पुराण हमने आपको मत्स्य पुराण, वायु पुराण, विष्णु पुराण, ब्राह्मण पुराण, भागवत पुराण, राइट। ये सारे राजाओं की वंशावली है, लाइनेज ऑफ द किंग्स है इसके अंदर, राइट, ये सारे हैं। आगे हम ब्राह्मण की बात करते हैं तो यज्ञ एवं कर्म कांडों का जो विधान बताया गया है वो हमारे ब्राह्मण के अंदर दिया गया है। यज्ञों का एवं कर्म कांडों का विधान दिया गया है। प्रमुख ब्राह्मण ग्रंथों की अगर बात करते हैं तो इसमें से ऋग्वेद, शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इसमें जो संबंधित ब्राह्मण है, जैसे मान लीजिए ऋग्वेद से संबंधित जो हमारे ब्राह्मण वो ऐतरेय ब्राह्मण, शंखा यानी कौशिकी ब्राह्मण, राइट। ये उसी यज्ञ कर्मकांडिक, जैसे ऋग्वेद के बारे में लिखा हुआ है कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद के अंदर जो आ, वो है वो ऋचाओं का संकलन है, तो ऋचाओं के संकलन में जो कर्मकांड किस तरीके के होंगे वो ब्राह्मण के अंदर लिखा गया है, राइट। तो जैसे यजुर्वेद के अंदर ऐतरेय ब्राह्मण आता है, शांखायन ब्राह्मण आता है, कौशिकी ब्राह्मण आता है, उसे शुक्ल यजुर्वेद के अंदर जो हमारा आता है वो आता है शतपथ ब्राह्मण। कृष्ण यजुर्वेद के अंदर आता है तैत्तिरीय ब्राह्मण, साम यजुर्वेद के अंदर आता है पंचविषय तांड तांड ब्राह्मण, पंडविष ब्राह्मण, साम विधान ब्राह्मण, वंश ब्राह्मण, मंत्र ब्राह्मण, जैमिनी ब्राह्मण। और अथर्ववेद में सबसे इंपॉर्टेंट हमारा आता है गोपथ ब्राह्मण, राइट। शतपथ ब्राह्मण के अंदर ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो कि हमने आपको नोट में डाला हुआ है। शतपथ ब्राह्मण के अंदर स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी बोला गया है कि पुरुष और स्त्री कौन है, दोनों एक दूसरे की अर्धांगिनी है, राइट। तो इस ये शतपथ ब्राह्मण के अंदर दिया गया है, राइट।
अदर वैदिक साहित्य की अगर बात करते हैं तो अदर वैदिक साहित्य के अंदर आपका अदर वैदिक साहित्य के अंदर बात करते हैं तो इसमें मैत्रेयनी, इसके बारे में आपने सुना होगा, स्त्रियों की सबसे गिरी हुई स्थिति इसी में बताई जाती है। जुआ शराब की बात स्त्री को, स्त्री भी पुरुष का प्रमुख तीसरा दोष बताई गई इसी में। मनुस्मृति आपने सुना होगा, स्मृति है, सबसे प्राचीन स्मृति है। शुंग काल का ग्रंथ जो है ना वो उसमें भी इसी के अंदर मेंशन किया गया, शुंग काल के बारे में जानकारी। नारद स्मृति गुप्त युग के बारे में जानकारी मिलती है नारद स्मृति से, राइट। ये स्मृतियां इंपोर्टेंट। अगला हमारा आता है बौद्ध साहित्य। बौद्ध साहित्य आता है। बौद्ध साहित्य के अंदर जो बुद्धिस्ट लिटरेचर है, बुद्धिस्ट लिटरेचर में बुद्ध से पूर्व जन्म की कहानी बताई गई है, जातक जिसको बोलते हैं जातक कथाएं। उसके बाद विनय पिटक, सुत्त पिटक को मिलाकर जो, जो अभिधम्म पिटक बनाया गया है, ये तीनों, ये तीनों जब बने उसके बाद जो त्रिपिटक इसको बोला गया है, इसमें, इसमें भी हमारे जो है ना इतिहास के बारे में, हिस्ट्री के बारे में जानकारी मिलती है। इनकी जो लैंग्वेज है वो पाली लैंग्वेज है इसकी त्रिपिटक की। हीनयान जो है ना प्रमुख ग्रंथ है, इसकी कथा वस्तु जो है ना प्रमुख जो है बुद्ध, महात्मा बुद्ध के जीवन चरित्र पर प्रकाश डालती है, राइट। और इसी तरीके से हमारा जो जैन साहित्य है, जैन साहित्य के अंदर इसको हम आगम बोलते हैं, और जैन साहित्य के अंदर भगवती सूत्र, भगवती सूत्र और कल्प सूत्र, ये जो महावीर स्वामी के जीवन के कृत्य हैं, राइट। और कल्प सूत्र में जैन धर्म का इतिहास का प्रारंभ प्लस बारह अंश जो बताए गए हैं, ये भी हमारे लिए काफी इतिहास के बारे में जानकारी के लिए काफी इंपोर्टेंट है। अगला जो हमारा हिस्टोरिकल बुक्स की अगर बात करते हैं तो हिस्टोरिकल बुक्स हमारे उस समय पर बहुत सारी लिखी गई, जिसमें जैसे अर्थशास्त्र है हमारा, अर्थशास्त्र बेसिकली प्योर पॉलिटिकल बुक्स है, इसमें इसका इकोनॉमी से कुछ लेना देना नहीं है। तो इसको चाणक्य, विष्णुगुप्त या कौटिल्य ने लिखा है, सब एक ही नाम है। और मौर्यकालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक स्थिति के बारे में इसकी चर्चा मिलती है। इसमें पंद्रह अधिकरण, एक सौ अस्सी प्रकरण है और इसकी लैंग्वेज कौन सी है, संस्कृत है। कल्हण की राजतरंगिणी की बात करते हैं तो उसके लेखक ये भी संस्कृत में, और इसमें कश्मीर का इतिहास है। इसमें बताया गया है अशोक ने जो है कश्मीर की स्थापना की थी, राइट। तो इसमें जो जानकारियां दी गई हैं, ये जानकारियों में चचनामा हो गया आपका, आगे आप देखेंगे गार्गी संहिता, अष्टाध्यायी पाणिनि की, चचनामा अली अहमद का, आपका महाभाष्य पतंजलि का, जो कि पतंजलि कौन है, पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित हैं, राइट। तो ये हमारे एंशिएंट इंडिया के बारे में जो जानकारियां दे रही हैं ये हमारी काफी इंपॉर्टेंट हैं। तो आज हमने जो डिस्कशन किया है वो है resources, sources of ancient India. Ancient India के जो सोर्सेस हैं उनको डिस्कस किया, कहां कहां से हमने इतिहास लेखन के लिए स्रोत इकट्ठे किए हैं, राइट। अगले लेक्चर से हमारा जो स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन, प्लस इससे पहले जो ह्यूमन डेवलपमेंट जो हुआ है, इसमें से मनुष्य जब बंदर से या फिर होमोसेपियन से जो मनुष्य का डेवलपमेंट का फेज हुआ है, और उस समय पर जो बेसिकली तीनों फेज में, जिसमें कि आपकी pre historic age, proto historic age और हिस्टोरिक एज, इन तीनों को डिस्कशन करेंगे। उसके बाद हम आगे अपने एनसीईआरटी को आगे लेके जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।